विधायक गिर्राज सिंह मलिंगा के बेटे ने कांग्रेस और निर्दलीय के रूप में भरा पर्चा। राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर नामांकन की प्रक्रिया लगातार जारी है। सोमवार को नामांकन की प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। रविवार का अवकाश रहेगा। शनिवार तक निर्वाचन विभाग के आरओ कार्यालय में आठ कांग्रेस और निर्दलीय रूप से पर्चा दाखिल किया। वहीं भारतीय जनता पार्टी से दुर्गा सिंह पुत्र राजपत अंदाना और भाजपा नेता प्रशांत परमार की पुत्री डॉक्टर साक्षी सिंह ने भी बीजेपी से अपना आवेदन रिटर्निंग अधिकारी यशवंत मीणा को जमा कराया। ऐसे में शुक्रवार और शनिवार दो दिन में कुल आठ आवेदन पत्र जमा हुए, जिनमें वर्तमान विधायक गिर्राज सिंह मलिंगा ने कांग्रेस और निर्दलीय रूप से आरएलडी की रंभा देवी ने लोकतांत्रिक पार्टी और निर्दलीय रूप से अजय सिंह परमार ने कांग्रेस और निर्दलीय रूप से आवेदन किया है। वहीं पूर्व जिला प्रमुख रहे दुर्ग सिंह अंदाना और डॉक्टर साक्षी सिंह ने केवल बीजेपी से आवेदन पत्र जमा कराया है। हालांकि कांग्रेस और भाजपा दोनों पार्टी अभी तक होल्ड पर है, जिन्होंने बाड़ी विधानसभा के लिए अपना टिकट फाइनल नहीं किया। इसी के चलते अभी भी प्रत्याशी असमंजस्य की स्थिति में है और आम जनता में चर्चा है कि आखिर कांग्रेस और भाजपा के टिकट कब फाइनल होंगे और किसे मिलेंगे। आज हुआ चार आवेदन पत्रों का वितरण। निर्वाचन कार्यालय के काउंटर से शनिवार को चार आवेदन पत्र वितरित हुए, जिनमें रामदीन कुशवाहा पुत्र जसराम कुशवाहा निवासी बसेड़ी, जसवंत पुत्र मानपाल कुशवाहा निवासी आमलीपाड़ा बाड़ी, ज्ञानेश शर्मा पुत्र पोथी प्रसाद शर्मा निवासी रूपबास और अविनाश शर्मा पुत्र नरेंद्र शर्मा निवासी रूपबास ने आवेदन पत्र लिए हैं। ऐसे में अब तक निर्वाचन कार्यालय से 19 आवेदन पत्रों का वितरण किया जा चुका है। सोमवार को आवेदन का अंतिम दिन है। रविवार तक साफ हो सकती है चुनाव की स्थिति। कल रविवार को अवकाश रहेगा। ऐसे में सोमवार को आवेदन का अंतिम दिन है। इसी दिन चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों को पार्टी सिंबल के साथ आवेदन पत्र जमा करने होंगे। हालांकि भाजपा कांग्रेस से आवेदन तो जमा हुए हैं, लेकिन सिंबल नहीं दिया गया और भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस द्वारा अभी तक अपने अधिकृत प्रत्याशी भी घोषित नहीं किए गए। संभावनाएं हैं कि रविवार तक स्थिति साफ हो जाएगी।